Hello everyone, जैसा कि आप लोगों को पता है हमारा UGC Net Management का कॉर्स स्टार्ट हो चुका है So आज हम Organization Behavior के कुछ Questions का Quiz Attempt करके दिखेंगे कि कैसे हमें Quizes को Attempt करना है So that आपको एक आडिया मिल जाए आप हमारी Website पे जाकर Login करके हमारे Quizes Attempt कर पाएं तो चलिए हम एक एक करके Quizes को Attempt करते हैं और देखते हैं इसके Techniques का है अगर आपको इससे रिलेटर और वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको UGC Net Management से रिलेटर बाकी और वीडियो मिलती रहेंगी चलिए एक एक करके ही स्टार्ट करते हैं तो देखें सबसे पहले आपको करना क्या है देखें आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं तो आप स्क्रीन पर देखते हैं कि कैसे कैसे आपको क्या के स्टेप फॉलो करने हैं आपको Quiz Attempt करना इजी हो तो चलिए एक एक करके हम स्टेप को देखते हैं सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट विजिट करनी है देखें सबसे पहले वेबसाइट पर गए वेबसाइट पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है Quiz के सेक्शन में जहां पर आपको UGC Net मिलेगा आप UGC net पे जाने के बाद आपको यहां पे start quiz करना है यहां से आप begin कर सकते हैं देखें यहां पे जो आपको timing दिखाया गया है यह आपको 12,000 seconds का दिखाया गया है but actually यह timing आपको कम दिया जाएगा क्योंकि यहां पे मेरे को हर equation को explain करना है आपको आपको उसकी complete understanding हो सके इसलिए हमने आपको time limit बढ़ा ही है लेकिन देखें अगर आप actual exam का pattern देखें तो हापे approximately आपको हर एक question के लिए 1 minute 20 seconds का time मिलता है तो आपको जो quiz attempt करने का time दिया जाएगा वो approximately उतना ही दिया जाएगा जितना anti आपको provide करता है तो अगर आप quizzes को realistic way में attempt करेंगे तो आपके लिए और ज्यादा अच्छा रहेगा तो चलिए हम इसको quiz को ही start करते है तो begin कर सकते हैं आप देखें यहाँ पे आपको question number 1 क्या कह रहा है organization perspective can be divided into micro and macro perspective which of the following are the features of macro perspective of the organization अब देखें यहाँ पे आपको organization के micro और macro perspective से के बारे में पूछा गया है देखें organization जो होती है इसके अंदर people कई सारे individual काम कर रहे होते हैं देखें यहाँ पे अगर एक organization के अंदर 20 individuals हैं individual 1, individual 2 individual 3, individual 4, individual 5 let's suppose कि 5 individuals एक organization के अंदर काम कर रहे हैं so अगर हम एक-एक individual की बात करें so यह यहाँ पे हो जाएगा micro perspective अगर हम organization as a whole की बात करें so वो आपका हो जाएगा macro perspective so हमें यहाँ पे किसकी बात करनी है organization as a whole that is macro perspective की so अगर हम organization as a whole लेकी चलते हैं so हमारे कौन-कौन से points सही हो सकते हैं या फिर क्या-क्या option given है चलिए हम उसको एक बात देख लेते हैं देखिए इसमें कहा गया है it is concerned with the organizational goals, structure and design देखिए यहाँ पे organization as a whole की बात की गई है कि यहाँ पे पुरे organization का goal क्या होगा उससे structure क्या होगा और उसका design क्या होगा so इसका option A तो correct है चलिए option number B देखते है it is concerned with the human psychological behavior तो क्या एक individual के psychological behavior पर यह depend करता है तो देखिए यहाँ पे organization है जा whole की बात को हो रही है तो यहाँ पे एक individual के psychological behavior है that is एक particular person के individual behavior को हम लेके नहीं चलेंगे तो यहाँ पे जो आपका B option है यह incorrect है चलिए option number C पे आते है it considers organization as a unit of analysis तो यह पूरे organization को as a unit of analysis लेके चलता है तो यहाँ पे option C आपका correct है चलिए option number D पे आते है so this perspective has a recognized discipline called organization behavior तो देखिए organization behavior जो इक study करता है वो हर एक individual का behavior जो होता है उसके aggregate को इक study करता है तो देखिए individual के behavior को इक study करना क्या होगा micro perspective तो यहाँ पे आपका option D है वो क्या है incorrect है तो देखिए अगर हम इसको पूरे को analyze करें तो यहाँ पे option number A and option number C आपका correct हो रहा है क्योंकि यह वाले points organization है जो वोल को consider कर रहे है तो यहाँ पे अगर हम देखिए option क्या given है A only, B only, A and B only and A and C only तो यहाँ पे देखिए आपका option क्या है D तो चलिए question number 2 पे आते हैं और देखिए इसके अंदर आपसे क्या पूछा गया है देखिए The type of organization which is developed automatically without any authority देखिए अगर कोई भी ऐसा organization structure जो कोई develop हो रहे है बीना किसी authority के बीना किसी formal structure के तो वो किस type का organization होगा तो चलिए उसके option देखिए क्या क्या given है आपको Political organization तो देखिए Political organization क्या होता है Economic organization क्या होता है Formal और informal organization क्या होता है इसके बार में कोई discuss कर लेता है Political organization is nothing but a political group तो यह देखिए इसमें भी formal authority होती है अगर top leader जो decision लेता है उसी को subordinates को follow करना होता है तो जो यह political organization होती है यह बीना authority के develop नहीं होती है तो यहाँ पर option A जो आपका है यह तो incorrect है चलिए option no.2 देखते हैं पूरे एक geographical area को cover करता है जैसे कि economic organization के अंदर आपका आजाएगा BRICS अगर आप BRICS की बात करें तो BRICS के अंदर 5 countries आती है तो यह economic organization है इसके अंदर भी authority होती है तो यहाँ पर आपका B option भी correct नहीं है तो अगर आप A को देखें होता है वो direction देते हैं middle management को middle management direction देते हैं workers को workers उनके orders को follow करते हैं यहाँ पर formal organization भी नहीं होगा अगर हम informal पर आए informal होता है बिना किसी authority के grape point chain जैसे कि कि किसी भी department के दो workers आपका communicate कर रहे हैं और उन्हेंने communicate करते-करते एक अलगी organization develop कर लिया आपस में consensus के साथ तो वो किस थाप का organization होगा? informal organization तो चलिए इसका option क्या होगा आपका? D question no.3 पर आते हैं तो यहाँ पर आपसे क्या कहा गया है? Luther Gillick divided the management function into eight major groups and coined a eight-letter word what is the full form of the seventh letter of that word? देखें, Luther Gillick ने management को eight-letter words में अंदर divide किया था तो वो word क्या था? P-O-S-D-C-O-R-B तो देखें इसके नदर पहला word है वो है planning, second organizing, third staffing, fourth directing, fifth and sixth दोनों मिलाके बना था आपका coordination, seventh आपका reporting है and eighth है आपका budgeting तो seventh letter आपका क्या हो रहा है? reporting तो आपका यहाँ पर, seventh letter आपका क्या होगा? reporting चलिए, question number four पे आते हैं और इसके नदर देखते हैं कि answer क्या हो सकता है? देखें, productivity of newly employed workers are not good as compared with the productivity of earlier workers Can you explain which of the management function are not done properly here? अब देखें, यहाँ पर कह रहा है कि जो newly employed workers हैं उनकी productivity at par नहीं है जो भी earlier employees काम कर रहे थे तो देखें, अगर newly employed workers हैं तो अगर उनको training and development provide की जाएगी तो उनकी productivity ज्यादा होगी अगर उनको training and development या फिर orientation उनका अच्छा नहीं वा तो उनकी efficiency reduce हो जाएगी तो उनको training and development provide कराना काफी जरूरी होगा तो देखें, अगर इसमें दो चीज़े हैं या तो जो workers हैं वो पहले से efficient नहीं थे या फिर उनको पहले से technical knowledge नहीं थी second thing यह हो सकता है कि organization में entry करने के बाद उनको training and development provide नहीं किया गया तो उनकी efficiency कम रहेगी यहां पर दोनों option हो सकते हैं लेकिन यह दोनों option आते हैं किसके अंदर है training and development, recruitment, selection यह किसी अंदर आता है staffing function गंद यहां पर कह रहा है planning function, directing function, staffing function and controlling function यहां पर कौन से function अच्छे से काम नहीं किया गया है staffing function क्यों? क्योंकि यहां पर recruitment and selection भी अच्छे से नहीं किया गया और इधर यह भी हो सकता है कि अगर वो सही से किया गया भी हो सो वहां पर उनको training and development provide नहीं किया गयी हो सो देखिए यहां पर दोनों option हो सकते हैं सो दोनों के दोनों option किसके अंदर आते हैं? स्टाफिंग function के अंदर? सो answer क्या होगा? आपका स्टाफिंग function चले question no.5 पर आते हैं सो देखिए यहां पर पूछा किया आपसे directing function is one of the important function of the management function explain which of the functions are included in the function of directing तो देखिए यहां पर आपको चार option दिये गए हैं तो पहला option क्या कहा रहा है? measuring performance of person within the organization by comparing against the predefined standards and taking corrective actions अब देखिए यहां पर कोई predefined standard बनाना उसके basis पर corrective actions लेना measure करना performance को यह सारे के सारे किसके अंदर आते हैं? controlling function के अंदर पहले का conclusion कहा निकल दा है? controlling B देख लेते हैं giving instructions and providing leadership and activities dealing with the influencing, guiding, supervising and motivating subordinates so देखिए instructions देना instructions देने का मतलब भी क्या आ गया है? directing option यहां पर क्या पर चलता है? B तो आपका option होगा चलिए हम C और D option भी देख लेते हैं उनका क्या मतलब है? देखिए C option में आपसे क्या बोला गया है? involves deciding in advance what to do, when to do, where to do and how the results are evaluated so देखिए कब करना है? कैसे करना है? क्यों करना है? so यह सब चीज़े कहां पर आती है? planning function के अंदर अगर option number 4 देखिए that is D so इसके अंदर पूछा बोला गया आपसे determining the activities to be performed grouping them and assigning them to various individuals जो activities perform करनी है उसको determine करना और allocate करना लोगों को so यह सब चीज़ के अंदर आता है organizing function के अंदर so अगर हम चारो option को evaluate करें तो आपका answer क्या आएगा है आपर? B तो चलिए तो इसका answer है B तो अब आप इसके बाद आप अपना नाम और email ढालके आप अपना realt चेक कर सकते हैं देखें पहला option correct था second option correct है third option correct है fourth option correct है and fifth option correct है so देखें हम एपको इसी तरीके से साथ एक लीज attempt करने है इस तरीके से आपको marks प्रवाइड किये जाएंगे practice set प्रवाइड किये जाएंगे and material भी इसी तरीके का आपको provide किये जाएंगा जिसके थुरू आप इसली आपको घर बैठे इसकी आप UGC Net Management की preparation कर सके तो चलिए अगर आपको ऐसे एक वीज टेलिग्राम पे भी attempt करने हैं तो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप जॉइन कर सकते हैं उसका link description में आपको provide किया गया है तो हमारे साथ बने रहे हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं आप